भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का आज आखिरी मुकाबला खेला जाना है। पहले मुकाबले में जहाँ साउथ अफ्रीकी टीम में नौ रनों से जीत हासिल की थी, वहीं टीम इंडिया ने पलटवार करते हुए दूसरा मुकाबला सात विकेट से अपने नाम कर लिया था। ऐसे में राजधानी दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में होने वाला ये मुकाबला सीरीज के लिहाज से निर्णायक बन चुका है। इस तीसरे वनडे मुकाबले में बारिश भी खलल डाल सकती है। गौरतलब है कि राजधानी दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में पिछले तीन दिनों से भारी बारिश हो रही है और आज भी बारिश होने की संभावना बनी हुई है। ऐसे में इस बात की संभावना है कि पूरे 50-50 ओवर्स का खेल ना हो। यदि ओवरों में कटौती की जाती है तो दूसरी बैटिंग करना फायदेमंद साबित हो सकता है। तो भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का आज आखिरी मुकाबला बेहद अहम है। तो भारतीय टीम की जो टेंशन है वो बढ़ी हुई है और इसको लेकर तैयारी भी जोरों शोरों पर है। कप्तान शिखर धवन और युवा बल्लेबाज शुभमन गिल की सलामी जोड़ी यहाँ पर खराब नजर आ रही है और इसी पर जो काम करने की जरूरत है। ये दोनों बल्लेबाज मौजूदा सीरीज में अभी तक रन बनाने के लिए जूझते दिखे हैं। इन्हें काफी मेहनत करते हुए देखा गया, पर मुकाम हासिल करते हुए ये चूकते हुए नजर आए हैं। शिखर धवन अभी तक केवल 17 रन बना पाए हैं, तो टीम इंडिया की टेंशन है, हालाँकि उस पर मंथन किया जा रहा है और वर्क ऑन भी किया जा रहा है। शुभमन गिल टॉप ऑर्डर में मिल रहे अवसरों का पूरा फायदा नहीं उठा पा रहे हैं, तो यहाँ पर लो पॉइंट जो है वो नजर आ रहा है। पहले मैच में सस्ते में आउट होने के बाद दूसरे वनडे में बड़ा स्कोर नहीं बना पाए। तो एक एक खिलाड़ी को लेकर जो कंक्लूजन है वो आप तक ग्राफिक्स के जरिए पहुँचा रहे हैं। भारत का मिडिल ऑर्डर हालाँकि मजबूत नजर आ रहा है, तो यहाँ पर जो पासा है वो किसी के भी नाम हो सकता है। मिडिल ऑर्डर में श्रेयस अय्यर, ईशान किशन और संजू सैमसन शामिल हैं। श्रेयस अय्यर और सैमसन ने अपने प्रदर्शन में निरंतरता दिखाई है। वहीं पिछले मैच में ईशान शानदार लय में दिखे हैं, पर आज क्या कुछ होने वाला है ये आने वाला समय ही बताएगा। जहाँ गेंदबाजी में शाहबाज अहमद ने भी अपने पदार्पण पर रांची वनडे में अच्छा प्रदर्शन किया था। तो देखिए एक एक खिलाड़ी को लेकर यहाँ पर जो टेंशन है वो बनी हुई है, पर टेंशन तभी दूर होगी जब ये खिलाड़ी अपने ऊपर वर्क ऑन करेंगे। हालाँकि तैयारी में जो भारतीय टीम के खिलाड़ी हैं वो जुटे हुए हैं, पर यह देखना होगा कि जब आज मैच होगा, हालाँकि मौसम को लेकर खलल किस संभावना बन रही है, पर देखना होगा तस्वीरें कैसी नजर।